नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पीएफपी में। इंडियन share market में निवेश करने वाले हर एक आदमी को Rakesh Jhunjhunwala जी का नाम ज़रूर पता है और आज हम इन्हीं बिग बुल के एक स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं। शानदार कंपनी है, शानदार ग्रोथ दिखाई है कंपनी ने। कंपनी कैसी है, क्या हमें निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। कुछ बेहतर जानना चाहते हैं, कुछ बेहतर सीखना चाहते हैं, स्विंग ट्रेडिंग के रिकमेंडेशन पाना चाहते हैं तो एज अ मेंबर हमें ज्वाइन करने के बारे में सोच सकते हैं। कंपनी का नाम आपके सामने है एस्कॉर्ट्स लिमिटेड, एक मिड कैप कंपनी है। 16,600 करोड़ के आसपास की मार्केट कैप है। 1334 रुपीस का लास्ट रेट प्राइस है, जो कि आज हमें साढ़े पाँच परसेंट ऊपर दिखाई दिया। रिटर्न्स के प्रोफाइल के बारे में बात करें तो वन मंथ में थ्री परसेंट के करेक्शन पे अवेलेबल है। वन ईयर के बारे में बात करें तो शानदार रिटर्न्स हैं, 49% के मल्टी बैगर रिटर्न्स इस एक ही साल में स्टॉक ने बना कर दिए हैं। अगर बात करें पाँच साल के रिटर्न्स के बारे में तो Multibagger Stock रहा है, 857% के शानदार मल्टी बैगर रिटर्न्स इस स्टॉक ने हमें बना कर दिए हैं। की मैट्रिक्स के बारे में बात करें तो पीई रेशियो 32.84 है, जबकि सेक्टर का पी रेशियो 37.74 है। प्राइस टू बुक रेशियो 4.96 है, सेक्टर का प्राइस टू बुक 3.82। डिविडेंड यील्ड के बारे में बात करें तो 0.12% का डिविडेंड है, जबकि सेक्टर का डिविडेंड 1.03% हमें दिखाई देता है। तो ओवरऑल वैल्यूएशन के बेसिस पर हमें ये फेयरली वैल्यू दिखाई देता है, सेक्टर के साथ ही चलता हुआ नजर आता है। अगर बात करें कंपनी के प्रोफाइल के बारे में तो ओवरऑल मैन्युफैक्चरिंग करता है इंजन्स का, जो कि एग्रीकल्चर ट्रैक्टर्स में यूज होते हैं, अर्थ मूविंग और मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट का भी मैन्युफैक्चरिंग करता है, hydraulic shock absorbers, automobile shock absorbers, internal combustion engine etcetera used by railways. तो ओवरऑल हम ये कह सकते हैं कि एस्कॉर्ट्स का जो कामकाज है मेनली हमें एग्रीकल्चर सेक्टर से ज़्यादा जुड़ा हुआ नजर आता है, ट्रैक्टर सेगमेंट से ज़्यादा जुड़ा हुआ नजर आता है। ब्रांड्स के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे ट्रैक्टर्स मैन्युफैक्चर्ड बाय एस्कॉर्ट्स में पावर ट्रैक है, फार्म ट्रैक है। तो ओवरऑल एग्रीकल्चर में काफ़ी योगदान रहता है एस्कॉर्ट्स का। अगर बात करें फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में तो फाइनेंशियल ट्रेंड हमें बढ़ता हुआ नजर आता है। रेवेन्यू 2017 में 4.19 थाउजेंड करोड़ की थी, जो कि बढ़कर 2020 में 5.9 थाउजेंड करोड़ की हो चुकी है। प्रॉफिट्स के बारे में बात करें तो ये भी लगातार बढ़ गए हैं। 2017 में प्रॉफिट 0.13 थाउजेंड करोड़ के थे, जो कि बढ़कर 2020 में 0.47 थाउजेंड करोड़ के हो चुके हैं। तो शानदार ग्रोथ हमें एस्कॉर्ट्स कंपनी ने पिछले 4-5 सालों में बना कर दिया है। आज एस्कॉर्ट्स के रिजल्ट्स भी आए हैं, उस पर भी एक बार नजर डाल देते हैं। एस्कॉर्ट्स के कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट्स हम चेक करने वाले हैं, जहां पर सारे फिगर्स रुपीज इन करोड़ में दिए गए हैं। अगर बात करें टोटल इनकम के बारे में तो आप देख पाएंगे टोटल इनकम बनकर आती है 2090 करोड़ की, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे हमें शानदार ग्रोथ दिखा रही है। पिछले क्वार्टर में 1700 करोड़ का भी टोटल इनकम नहीं था, जो कि बढ़कर 2090 करोड़ हो चुका है। तो अच्छी ग्रोथ हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे दिखाई देती है। वाई वाई बेसिस पे भी शानदार ग्रोथ हमें दिखाई दे रही है। अगर बात करें टोटल एक्सपेंसेस के बारे में तो 1715 करोड़ का टोटल एक्सपेंसेस है, जो कि ऑफकोर्स बढ़ चुका है। भाई साहब बिजनेस बढ़ेगा तो खर्चे भी तो बढ़ने वाले हैं। प्रॉफिट बिफोर टैक्स के बारे में बात करें तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है 382 करोड़ का, जो कि पिछले साल के मुकाबले एक्सपोनेंशियली ग्रो होता हुआ नजर आता है। वाई वाई बेसिस पे 211 करोड़ का प्रॉफिट बिफोर टैक्स था, जो कि बढ़कर फिलहाल 380 करोड़ का हो चुका है। तो शानदार ग्रोथ वाई वाई बेसिस और साथ ही साथ क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी हमें दिखाई देती है। अब नेट प्रॉफिट के बारे में बात करें भाई साहब, जो शुद्ध मुनाफा है कंपनी का, ये बताओ इन्वेस्टर्स को इसी से मतलब है। तो जो नेट प्रॉफिट है वो 286 करोड़ का दिखाई दे रहा है, जो कि पिछले क्वार्टर में 227 करोड़ का था और पिछले साल तो 150 करोड़ का था, 154 करोड़ का था। तो शानदार ग्रोथ वाई वाई बेसिस पे हमें दिखाई दे रही है। ट्रैक्टर सेगमेंट रूरल डिमांड हमें बढ़ती हुई नजर आती है, जिसका सीधा फायदा एस्कॉर्ट्स को होता हुआ नजर आ रहा है। सेगमेंट्स के बारे में बात करें तो जैसे कि मैंने आपको कहा, इसका मेजरली जो कामकाज है एग्रीकल्चर रिलेटेड है। तो एग्री मशीनरी प्रोडक्ट्स में इसका जो ज़्यादा हमें रेवेन्यू आती हुई नजर आती है। सेगमेंट रेवेन्यू आप देख पाएंगे 2000 करोड़ के आसपास की थी, जिसमें से 1600 करोड़ से ज़्यादा का तो एग्री मशीनरी प्रोडक्ट्स में से आता है। कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट से टू फोर्टी फोर फोर करोड़ का, रेलवे इक्विपमेंट से 117 करोड़ और अनएलोकेटेड में टेन हमें टेन करोड़ आता हुआ नजर आता है। सेगमेंट रिजल्ट्स के बारे में बात करें तो जो क्रीम बिजनेस है वो एग्री मशीनरी प्रोडक्ट्स है और यही ज़्यादा ग्रो होता हुआ नजर आ रहा है और इसी के कारण इसके प्रॉफिट्स भी हमें शानदार ग्रोथ दिखा रहे हैं। क्वार्टर थ्री के हाईलाइट्स के बारे में बात करें तो ट्रैक्टर की वॉल्यूम में 25% की ग्रोथ है, कंस्ट्रक्शन वॉल्यूम में 20% की ग्रोथ है, रेलवे में हमें यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही है, लेकिन इनका जो मेन क्रीम बिजनेस है ट्रैक्टर का वॉल्यूम वो 25% ग्रो हो गया, ये बहुत ही अच्छी बात है। रेवेन्यू के बारे में बात करें तो यहाँ पर हमें 23% की ग्रोथ दिखाई दी है। एबिटा की अगर बात करें तो 505 बीपी इसकी हमें यहाँ पर ग्रोथ दिखाई दे रही है, ये बहुत ही अच्छी बात है। एबिटा 18% बढ़ चुका है। नेट प्रॉफिट की अगर बात करें तो 454 बेसिस पॉइंट्स की हमें यहाँ पर बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, जो कि बहुत ही अच्छी बात हमें दिखाई देती है। ये जो सारे नंबर्स हमें दिखाई दे रहे हैं यह year on year basis compare होते हुए नजर आते हैं। तो ओवरऑल कंपनी के जो रिजल्ट्स आए हैं बहुत ही शानदार देखने को मिले हैं। तो ऐसी सिचुएशन में डिलीवरी की परसेंटेज क्या है, डिलीवरी सिचुएशन क्या है, उसे भी देख लेते हैं। तो 2 फरवरी 2021 को डिलीवरी की परसेंटेज बहुत ही वीक है, 13.79% की डिलीवरी हमें दिखाई दे रही है।
तो आप देख सकते हैं चार्ट्स पर हमें क्लियरली पता चलता है कि स्टॉक में हमें काफ़ी समय से वीकनेस देखने को मिल रही है। 1450 के लेवल से स्टॉक नीचे आ गया था, उसके बाद ऊपर गया, वापस हमें नीचे आता हुआ नजर आया है और अच्छी रिकवरी फिलहाल दिखाई है और रिजल्ट्स भी काफ़ी अच्छे हमें देखने को मिले हैं। अगर करंट सिचुएशन के बारे में बात करें तो फिलहाल स्टॉक अपने सारे मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रहा है। इंडिकेटर्स के बारे में बात करें तो मनी फ्लो इंडेक्स का नंबर कैलकुलेट होकर आता है 48, जो कि हमें वापस स्ट्रेंथ लेता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि ओवरऑल कंपेरेटिवली वीक हो चुका है। अगर बात करें आरएसआई के नंबर के बारे में तो आरएसआई का नंबर कैलकुलेट होकर आता है 56.96, जो कि काफ़ी स्ट्रांग होता हुआ नजर आ रहा है। एमएसीडी के क्रॉसओवर्स के बारे में बात करें तो फिलहाल जो क्रॉसओवर हमें बनता हुआ नजर आ रहा है, पूरी तैयारियां है और आज हमें छोटा सा बुलिश क्रॉसओवर देखने को भी मिला है। आज जो हिस्टोग्राम बना है बहुत ही छोटा बना है। बॉलिंजर बैंड के बारे में बात करें तो बॉलिंजर बैंड का अपर बैंड 1395 का लेवल है, मीडियन 1299 का लेवल है, लोअर बैंड 1202 के आसपास का लेवल है। पिवट पॉइंट्स के बारे में बात करें तो एक पिवट रेजिस्टेंस ऑलरेडी तोड़ दिया है, नेक्स्ट पिवट रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है 1454 के लेवल्स पर। नीचे अगर पिवट सपोर्ट के बारे में बात करें तो 1141 का पहला पिवट सपोर्ट हमें दिखाई देता है। कंपनी ने शानदार ग्रोथ दिखाई है over the long term, multi bagger return stock ने हमें बना कर दिए हैं। आप देख पाएंगे शानदार तेजी स्टॉक में हमें देखने को मिली है। लेकिन जैसा कि मैंने आपको कई बार बताया कि ऑटो सेक्टर में जब डिमांड कम हो जाती है तो तेज़ी से स्टॉक हमें नीचे आते हुए नजर आते हैं। क्रैश हमें बहुत ही तेज़ी से ऑटो सेक्टर में जनरली देखने को मिल जाते हैं। पाँच छः सालों में, दस सालों में कई बार ऐसा ब्लू चिप से ब्लू चिप ऑटो स्टॉक्स में आपको ऐसा देखने को मिल जाएगा। अच्छी से अच्छी कंपनी आपको तीस, चालीस, पचास परसेंट के करेक्शन पे भी देखने को मिल जाती है। और ये मैं मार्केट क्रैश की बात नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ और सिर्फ ऑटो सेक्टर में ही ऐसा कभी-कभी आपको पर्सनली, अ, इंडिविजुअल स्टॉक्स में आपको देखने को मिल जाता है। ओवरऑल काफ़ी स्ट्रॉन्ग ग्रोथ दिखाई है कंपनी ने, शानदार तेजी हमें देखने को मिली है। लेकिन एस्कॉर्ट्स ने भी कोई कम, यहाँ पर एस्कॉर्ट्स के शेयरहोल्डर्स को भी कोई कम पेन नहीं हुआ है। आप देख पाएंगे 2011, 2012, 10 के बाद दो सौ रुपये का शेयर कितना ज़्यादा नीचे आता हुआ नजर आया था। दो सौ रुपये का शेयर जो अवेलेबल हुआ था बहुत ही हमें गिरावट पे अवेलेबल था, बहुत ही डिस्काउंट पे हमें देखने को मिला था, फिफ्टी रुपीज़ तक आता हुआ नजर आया था। लेकिन उसके बाद शानदार तेजी आई है और आज कौन से लेवल पर स्टॉक ट्रेड कर रहा है ये हम सभी को पता है। जनरली स्टॉक अपने ट्वेंटी मंथ्स के ईएमए के आसपास सपोर्ट लेने की कोशिश करता है, लेकिन अगर सिचुएशन बुरी होती है तो ऑफकोर्स उससे भी नीचे आ जाता है। ये तो बस एक टेक्निकल है। टेक्निकली इसका जो बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हमें दिखाई देता है वो जनरली फिफ्टी मंथ्स का ईएमए हमें दिखाई देता है। फिलहाल जो ट्वेंटी मंथ्स का ईएमए है वो थाउजेंड रुपीज़ का लेवल है, जो कि इसका पुराना ऑल टाइम हाई भी हमें दिखाई दिया था। तो ऐसी सिचुएशन में इन्वेस्टर्स को क्या करना चाहिए उसके बारे में एक बार चर्चा कर लेते हैं। ओवरऑल कंपनी अच्छी है, अगर बात करें फंडामेंटल्स के तो वो भी काफ़ी अच्छे दिखाई देते हैं। रूरल डिमांड हमें बहुत ही स्ट्रांग होती हुई नजर आ रही है, जिसके कारण इसके जो रिजल्ट्स आए हैं वो भी काफ़ी अच्छे दिखाई दे रहे हैं। और ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि आगे आने वाले कुछ क्वार्टर्स में एक दो साल तक रूरल डिमांड काफ़ी स्ट्रांग दिखाई देगी, जिसका सीधा फायदा एस्कॉर्ट्स को हो सकता है, ऑफकोर्स होगा ही, क्योंकि एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट्स में ही ज़्यादा हमें इसका कामकाज दिखाई देता है। तो ऐसी सिचुएशन में रिजल्ट्स काफ़ी अच्छा है, लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर्स को कंटिन्यू होल्डिंग करना चाहिए और एड ऑन डिक्लाइन की स्ट्रैटेजी यहाँ पर अपनाई जा सकती है। अगर यहाँ पर फ्रेश बाय के बारे में बात करें तो मेरा मानना है स्टॉक में जो फ्रेश बाय के लेवल्स हमें दिखाई दे सकते हैं, जो लेवल एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन की तरह दिखाई दिया है वो है 1200 के आसपास का लेवल। यहाँ पर 1150 से करके 1200 के आसपास कई बार स्टॉक ने सपोर्ट लिया और अच्छी तेज़ी भी दिखाई है। अगर बात करें इसके फिलहाल सपोर्ट के बारे में कौन से लेवल पर स्टॉक को खरीदना चाहिए, तो अगर आपको स्टॉक 1250 के आसपास नजर आता है तो यहाँ पर आप फ्रेश बाय करने के बारे में सोच सकते हैं, थोड़ी सी क्वांटिटी अपने Portfolio में ऐड कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप अपना Portfolio हमसे रिव्यू करवाना चाहते हैं तो उसका लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया, ऑटो stocks हो गए या फिर ऑटो एंसिलरी कंपनीज हो गई, वहाँ पर क्रैश देखना बहुत ही सिंपल सी बात हो जाती है कई बार, क्योंकि इनके साइकिल्स होते हैं जो कि हमें चेंज होते नजर आते हैं। इकोनॉमी की साइकिल जैसे चेंज होती है उसी तरह ऑटो सेक्टर में भी डिमांड बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से कम होती हुई नजर आ जाती है। तो ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखने के बाद ही आपको किसी ऑटो स्टॉक में निवेश करने के बारे में सोचना चाहिए, स्पेशली जब ये कोई भी ऑटो स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा हो। तो इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखने के बाद आप इसमें निवेश करने के बारे में सोच सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.